विष्णु राज का एक नया खुलासा। हेलो फ्रेंड, नमस्कार, मैं Madhulika, आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Madhulika uprbl। तो दोस्तों, विष्णु राज का इतना बड़ा नया खुलासा आया, कभी विश्वास नहीं हो सकता था। विष्णु के कारण विष्णु ने न जाने कितने लोगों से झूठ बोला और क्या क्या हुआ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में सब कुछ मैं बताने वाली हूँ, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसे आपको मालूम है, मालती जी को गए ढाई महीने हो गए इस दुनिया से, मालती जी इस दुनिया में नहीं है और मालती जी के पिता को अभी न्याय नहीं मिल रहा। वो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, भटक रहे हैं, कहीं इधर कहीं उधर। और मालती के पिता ने एक बिजनेस शुरू किया है सब्जी का ठेला लगा के, क्योंकि मालती के केस को लड़ने के लिए एक पिता को चाहिए सबसे ज़्यादा क्या, मनी, जो कि उनके पास नहीं है, जिसकी वजह से उन्होंने एक सब्जी का धंधा किया, जिसकी वजह से उन्होंने सोचा अपनी बेटी को मैं इंसाफ दिला सकूं। तो दोस्तों, जैसे आपको मालूम है, विष्णु राज जेल में है। विष्णु राज अभी जेल में है और विष्णु राज की इसी फरवरी के फर्स्ट वीक में ही, फर्स्ट वीक ही चालू है, तो फरवरी के फर्स्ट वीक में ही विष्णु राज की डेट है, डेट मिली हुई तारीख, और उस तारीख को क्या होगा मैं अभी आपको बताती हूँ। तो दोस्तों, कुछ सबूत लगे हैं, लोगों की वीडियो से पता चला है कि विष्णु राज ने कुछ कबूला है कि ऐसा ऐसा हुआ था। तो दोस्तों, जैसे आपको मालूम है, सब लोगों को पता यही करना है कि आखिर उस रात क्या हुआ था, यानी कि 22 नवंबर की रात में क्या हुआ था जिसकी वजह से मालती इस दुनिया को छोड़ के चली गई। तो दोस्तों, सबसे पहले ये बता दें, जब यानी इक्कीस, 21 नवंबर को जब मालती विष्णुराज के साथ समझौता होता है, जब ये लोग स्टेशन में रहते हैं, पुलिस स्टेशन में रहते हैं, तो वहां पे जाके, यानी थाने में जो बात होती वहां गोरखपुरी भौजी वगैरह सब लोग रहते। तो मालती जब समझौता करती है तो मालती का सबसे पहला क्वेश्चन ये रहता, विष्णु राज की बातों से लगा, विष्णु राज ने बताया कि ठीक है, मैं समझौता करूंगी, मैं तुम्हारे साथ चलूंगी, मगर मेरी एक शर्त है। तो विष्णु राज ने पूछा कि तुम्हारी शर्त क्या है? सब लोगों ने कहा शर्त तुम्हारी क्या है? तो मालती की सबसे बड़ी शर्त यही थी कि तुम अर्जुन को कुछ नहीं करोगे, ना तो अर्जुन के ऊपर केस करोगे और ना ही अर्जुन को कुछ कहोगे। ऐसा विष्णु राज का कहना है कि मालती ने ऐसी शर्त रखी थी विष्णु राज के साथ, तब उन्होंने समझौता करने के लिए तैयार हुई थी। नहीं, वो बोल रही थी हम तुम्हारे साथ नहीं जाएंगे, मैं अपने बच्चे को अलग रख के पालूंगी। अच्छा, विष्णु राज को, विष्णु राज के ऊपर, विष्णु राज ने कहा मेरे ऊपर काफी प्रेशर था, काफी वो था लोगों का, क्योंकि लोगों के कमेंट भी आ रहे थे और विष्णु राज अपने बेटों को पहले ही दिन, यानी एक दिन पहले ही लेके आ गया था अपने घर।
वो सोचता था, सब लोगों का कमेंट भी था और वो सोचता था, दबाव भी था कि मेरी वजह से मेरे बच्चे की भविष्य न बर्बाद हो। वो बोला कि मेरी वजह से मेरे बच्चे की भविष्य न हो, जिसकी वजह से मैं जो हूँ, मैं उसको मालती के साथ समझौता करने के लिए तैयार होगा। मगर विष्णु राज अपने बेटे को लेके अपने घर आ जाते और जब लेके आते हैं तो जो विष्णु राज की मौसी रहती, मौसी जो है विष्णु राज के बेटे से बहुत प्यार करती, वो उसको खिलाती है, कुदाती है। विष्णु राज भी ऐसे अपने बेटे से प्यार करता, मानो कि वर्षों बाद मिला हो। उसको गले लिपटाता है, उसको खिलाता, उससे बार बार यही क्वेश्चन करता है कि बेटा तुम कहाँ रहोगे, यहाँ रहोगी या मामा के यहाँ, माई के पास रहोगी यहाँ। तो विष्णु राज का बेटा जो है विष्णु राज को मारता है और कहता मैं यहाँ रहूंगा। मतलब अभी दो साल का ही हुआ है, बताइए उस, उस समय तो वो दो साल का पूरा भी नहीं हुआ था, यानी आज के ठीक दो ढाई महीने पहले की बात है। तो फिर विष्णु राज ने बताया कि जब ये सब होता है तो मुझे और भी लगा, क्योंकि मालती तो चली गई थी, फिर मैं सोचने में मजबूर हो गया क्यों ना मालती को मैं यहाँ ले आऊँ, क्योंकि एक माँ से एक बेटे को दूर नहीं किया जाता, किया जा सकता है। विष्णु राज के ऐसे बयान थे। तो विष्णु राज ने सोचा चलो हम अपनी मालती के पास जाएंगे, मालती को समझाएंगे। तो विष्णु राज ने बताया कि मैंने नीरव के पास फोन किया था, यानी मालती के भाई जो है नीरव के पास फोन किया। नीरव से मैं बारंबार यही कह रहा था कि मालती को यहाँ भेज दो समझा के। तो विष्णु राज का कहना है कि नीरव से मालती ने कहा कि तुम मेरे बीच में मत आओ, नहीं तो मैं कुछ कर लूंगी और तुमको फंसा दूंगी। ऐसे नीरव के वचन थे, ऐसे विष्णु राज बोल रहा है। फिर उसके बाद क्या होता, विष्णु राज बहुत परेशान रहता, क्योंकि उसको तो चाहिए था कि मालती कैसे भी करके मेरे घर वापस आ जाए मेरे बच्चे के लिए। हाँ, हमारा और उसका संबंध नहीं रहेगा, कुछ नहीं रहेगा, मगर वो बच्चे के लिए रहेगी क्योंकि वो मेरे बच्चे की माँ है, ऐसा विष्णु राज का कहना था। फिर उसके बाद दोस्तों विष्णु राज ने फिर कहा कि मालती जो है आने के लिए तैयार नहीं थी, फिर कॉल किए, फिर सबसे बात की। अच्छा, मालती आने के लिए तैयार हुई सब, क्योंकि मालती के ऊपर भी प्रेशर था जनता का। सोशल मीडिया पे जैसे ही मालती के वीडियो आते थे सब लोग मालती को यही कहते थे, मालती तुम कैसी हो, तुम्हें जाना चाहिए अपने बेटे के लिए, और तुम्हें जो विष्णु राज सुख देगा वो अर्जुन वर्मा नहीं देगा। ना तो उसकी शक्ल अच्छी है और ना तो उसके पास पैसा है, ना तो कुछ भी है, तुम पता नहीं कहाँ फंस गई हो, ऐसा लोगों का कहना था। क्योंकि मालती, मालती जो है, मालती का रिश्ता गलत माना जा रहा था अर्जुन वर्मा के साथ, क्योंकि मालती जो है अर्जुन वर्मा को भाई भी मानती थी, जैसा कि आप लोगों को सभी को पता है। उन्होंने राखी भी बांधी थी अर्जुन वर्मा को। अब उसके बाद क्या होता है कि जब वहाँ से विष्णु राज जाता है लेने के लिए मालती को, तो मालती पहले आने के लिए तैयार नहीं होती है। उसके बाप कहते, उसके भाई कहते, उसकी बहन कहती, फिर नहीं वो तैयार होती तो उसका बाप जो है विष्णु राज से बोलता है कि मालती को कुछ दिन के लिए यहीं छोड़ दूँ, वो अभी डिप्रेशन में थोड़ा सा वो जब बाहर आ जाएगी उसके बाद आप कहिएगा ना, उसके बाद आइएगा लिवाने, तब भी वो नहीं मानती, वो नहीं मानती। फिर जो अब विष्णु राज ने बताया कि मेरी और मालती की जाके बात होती और हम दोनों लोग गाड़ी में जाके बैठ के बात करते, मैं मालती को समझाता हूँ, चलो मालती मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ, तुम चलो, तुम चलोगी सब चीज़ ठीक हो जाएगा, तुम जैसा कहोगी वैसा होगा, बच्चों के बच्चे के लिए हमें जाना चाहिए। तब मालती तैयार होती है और विष्णु राज लेके आता है। अच्छा, मालती के जब जाने के पहले मालती ने एक वीडियो बनाया था, उसमें बताया कि मैं जा रही हूँ। हाँ, तो मालती ने कहा था कि मैं रोड पर रह रह लूँगी, अपने बच्चे के लिए मजदूरी मेहनत कर लूँगी, मेहनत करके खवाऊंगी, मगर मैं अपने बच्चे के लिए कुछ करूँगी, मेरा बच्चा सब कुछ है। तो क्या आप लोगों को लगता है कि मालती ने खुद ऐसा किया होगा? क्वेश्चन यहाँ पे है, इसको मार्क किया जाए और इस पे आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। फिर उसके बाद मालती जब वहां से आती है विष्णु राज के साथ, तो विष्णु राज देखो, ऐसे विष्णु राज मालती की घड़ी घड़ी वीडियो बनाता था, मगर उस पीरियड में यानी जब वो मालती को समझाने जाता, मालती को लेके आता, घर लेके आ जाता, कोई वीडियो नहीं आती। तो सबका यही क्वेश्चन है, आखिर विष्णु राज ने वीडियो क्यों नहीं बनाई? जो बंदा यहाँ तक कि मालती की जब डिलीवरी होनी थी, डिलीवरी होने के टाइम पर अब उसने उसका विष्णु राज का बस नहीं चला कि बच्चा कैसे पेट से बाहर आता है, यानी कैसे डिलीवरी होती नहीं, वो भी दिखाता, मगर वो मालती कैसे घड़ी घड़ी तड़प रही थी बच्चे के लिए, ये है वो सब कुछ उसने रिकॉर्ड करके दिखाया था, जो कि एक गलत है। हाँ, मगर फिर भी उसने सब कुछ दिखाया था। फिर उसके बाद जब मालती को लेके आता है, मालती ठीक रहती, सब कुछ रहता, विष्णु राज का कहना है कि मालती से जब मेरी बात होती तो मालती ठीक रहती, मालती के पिता जब बात करते हैं तो बोलती हाँ मैंने खाना खाया, सब कुछ सही है। फिर रात में मैं मालती को लेके चला गया, मालती तब भी, विष्णु राज का कहना है मालती तब भी अर्जुन वर्मा से बात कर रही थी फ़ोन पे और कह रही थी मुझे अर्जुन चाहिए और मुझे कुछ नहीं, वहाँ से आने के बाद भी। तो यहाँ पे विष्णु राज का कहना, अब क्योंकि मालती तो चली गई तो मालती तो अपना पक्ष रख नहीं सकती, ये भी हो सकता ना, मालती चली गई उसका पक्ष रख नहीं सकता, तो विष्णु राज अपना बोल रहा कि मालती ने ही मतलब मालती पक्ष रखी थी और मालती बोल रही थी कि मैं अर्जुन के साथ शादी करूंगी, मुझे अर्जुन के साथ ही जाना। विष्णु राज का कहना है कि मैं अपने बेटे को लेके निकल गया और स्टूडियो में बेटा, क्योंकि मालती गुस्सा थी तो मैं मालती के साथ अगर रहता तो और गुस्सा होती और जो भी बातें होती थी, इसीलिए मैं बेटे को लेके निकल गया। और मालती ने अर्जुन से बात की, अर्जुन ने कहा कि मालती अगर तुम नहीं मिलोगी तो मैं अपने आप को कुछ कर लूँगा। तो मालती अर्जुन की डर की वजह से की कि अर्जुन ना कुछ कर ले, जिसकी वजह से मालती ने खुद अपने हाथ ऐसा किया। तो दोस्तों, आप लोगों ने ये पूरी कहानी सुनी है, आपको क्या लगता है कि विष्णु जो बोल रहा वो सही है? विष्णु का पॉइंट ऑफ व्यू यही बैठता है कि विष्णु का कहना है कि अर्जुन न मिलने की वजह से मालती ने अपनी जान ली। तो क्या ऐसा सच है? और हाँ दोस्तों, बहुत लोगों के कमेंट आ रहे थे कि आखिर अगर विष्णु ने कुछ किया नहीं तो विष्णु जेल के अंदर क्यों? विष्णु जेल के अंदर इस वजह से है क्योंकि विष्णु जो है, विष्णु के ऊपर दहेज प्रथा का केस लगा, जिसकी वजह से वो जेल में है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, विष्णु सही बोल रहा है? क्योंकि विष्णु तो अभी जेल में है और विष्णु का कहना है जब मैं जेल से बाहर आऊँगा तो अपने बेटे का मैं खुद लालन पालन, उसका पूरा खर्चा मैं करूँगा और मैं ही रखूँगा, वो मेरा बेटा है। तो दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है, बेटा किसके पास होना चाहिए, विष्णु राज के पास या फिर मालती के पिता के पास? और फिर विष्णु राज दोषी है या फिर अर्जुन वर्मा को कहा जा रहा है साफो साफ, उधर चंदा भाभी भी कह रही हैं अर्जुन वर्मा और राधिका के ऊपर, उधर विष्णु भी कह रहे हैं अर्जुन वर्मा और राधिका के ऊपर। तो आप लोगों का क्या राय है? आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि आपकी राय जानना बहुत आवश्यक है, क्योंकि आप फैमिली हैं और आपका भी हक है, हमारा भी हक है अपनी बात रखने का। तो दोस्तों, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएगा। और ये रही कुछ बातें थी विष्णु राज ने बताई जिसकी वजह से मालती अब इस दुनिया में नहीं है। फिलहाल दोस्तों, मालती को गए हो गए ढाई मंथ, अब आज ढाई हुए, कल तीन होंगे, चार होंगे, मगर मैं भगवान से हाथ जोड़ के यही प्रार्थना कर, करती हूँ कि मालती जी जहाँ भी हों उनकी आत्मा को शांति दे भगवान, और उस नन्हे से प्यारे से बच्चे को आज तो नहीं पता उसको कि मेरा माँ कहाँ है, मगर कल जब उसको पता चलेगा कि मेरी माँ कहाँ है तो उसको भी इस दुख सहने की शक्ति दे, क्योंकि माँ से, माँ कैसी भी हो, माँ से बढ़ के कुछ नहीं दुनिया में, माँ शब्द ही बहुत होता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को यहीं करती बंद और मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। और विष्णु राज अभी फ़िलहाल जेल में है, कहा जा रहा कि विष्णु राज बहुत जल्द जेल से बाहर आएगा। तो कितने लोग चाहते हैं विष्णु राज जेल से बाहर आए, कितने लोग चाहते हैं कि विष्णु राज लाइफ पूरे जेल में रहे, कमेंट करके जरूर बताएगा। तो इस वीडियो को यहीं करती बंद और कल मिलती हूँ अच्छे से वीडियो में। तब तक आप अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, मस्त रहे, स्वस्थ रहे, बाय बाय।